इवियम बनी भासपा के लिए विक्टरी मशीन कॉंग्रेस मतगरना सुरू करने से पहले वीवी पैक मर्चियों की गिंती करवाने की विपच्च की मांग खारिश करने पर कॉंग्रेस ने अचुना आयोग के फैसले पर सवाल उठाया है कॉंग्रेस जानना चाती है की विपच्च की मांग खारिश करने का आधात क्या है इवियम को लेकर आ रही खबरों का जिक्र करते हुए कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है की यह बासपा के लेक्टरोनिक विक्टरी मशीन बन गई है कॉंग्रेस तरवक्ता अबेशेक मनू सिंग्वी ने समादातों से कहा की चुना आयोग जो भी फैसला करता है इसकी जानकारी नहीं देता मेडिया के जलिये यह जानकारी मिलती है उन्होंने कहा की विपर्च के 22 दल यानि 75 पीस दी आबादी का परतिनिधित कर रहे दानितिक दलों की और से मंगलवार को चुना आयोग ने से दो मांगे रखी गई थी पहली मदगर्णा से पहले विवी पैट पर्चियों का मिलान और दूसरा मिलान के दोरानियदी गरबड़ी मिलती है तो बंदित सभी विधासभा के बूथों की पर्चियों का मिलान किया जाए पर अब पता चलता है कि आयोग ने इस मांग को निरस्ट कर दिया है उन्ने सवाल किया है कि इसका क्या उच्ट हो सकता है इसका क्या आधा है सिंग्वी ने कहा कि इसमें क्या दिक्कत हो सकती है सिंग्वी ने आरोप लगाया है कि आप चुना आचा सहिंता मोधी चुना पचा सहिंता बन गई है ऐसा लगता है कि EVM भासपा की इलेक्ट्रोन विक्त्री मसीन बन गई है उन्होंने दावा किया है कि ये है समेधानिक संसा के लिए काला दिन है आगा इपसित एक ही पक्ष लेना है तो फिर संसा का इपसुत दंता का क्या मतलब हो सकता है इवियम पर भासपा अध्यक्ष अमिशा के बयानों से जुड़े सवालों पर सिंग्वी ने कहा कि वे आहिंकार से चूर होकर मुद्दो को भटकाना चाहते हैं उन्होंने कहा कि ना तो इवियम हटाने बदलने की बात हो रही है और ना ही हैकिंग की बात तो यह हो रही है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले